तो अब हम देखते हैं Example 12। Example 12 में क्या कह रहा है, use elimination method to find all the all possible solution of the following pair of linear equation, ठीक है गाइस। जो Example 12 है, ऐसे एग्जाम्पल क्या है बहुत ही ट्रिकी है, मतलब जो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं बहुत ही ट्रिकी बनते हैं और आते हैं तो बच-, बस इसमें क्या बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसमें आपको मैं लास्ट में एक चीज़ बताऊंगा, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना ताकि आपको इस इस क्वेश्चन का कंसेप्ट समझ में आ जाए, ठीक है। तो देखते हैं इसे। इसमें जो मेरे पास इक्वेशन फर्स्ट है वो है two x plus three y is equal to eight, ठीक है, इक्वेशन फर्स्ट है मेरे पास। उसके बाद जो इक्वेशन सेकंड है four x plus six y is equal to seven, यह है इक्वेशन सेकंड, ठीक है। हमें इसमें करना क्या है, हमें इसको elimination method से सॉल्व करना है, ठीक है। तो elimination method क्या है, उसमें हमें क्या करना था, किसी एक वैल्यू को बराबर करना होता है, ठीक है। मान के चलो मैं इसको बराबर करता हूँ, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, इसको 2 से मल्टीप्लाई कर दूंगा और इसको तो सिंपल 1 से करूँगा, ठीक है। तो जैसे जो मेरे पास ये आएगा तो फोर टू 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 ज़ा फोर एक्स और plus six y is equal to मेरे पास कितना आएगा, एट टू ज़ा सिक्सटीन, ठीक है। एक तो मेरे पास ये वैल्यू आ गई। उसके बाद इन सबको अगर मैं सॉल्व करूँगा तो मेरे पास वो सेम रहेगी, four x plus six y is equal to seven. ये मेरे पास इक्वेशन फर्स्ट है और ये क्या है सेकंड है। तो क्या करूँगा मैं, ये प्लस का है तो माइनस, ये प्लस का है तो माइनस, ये प्लस का है तो माइनस। तो गाइस देखो यहाँ पे क्या है मेरे पास, ये पूरी वैल्यू भी कट जा रही है और ये पूरी वैल्यू भी कट जा रही है। तो देखो कभी भी अगर मेरे पास ऐसा होता है कि x की पूरी वैल्यू भी कट रही है और y की पूरी वैल्यू भी कट रही है, तो हम क्या करते हैं, ये जो स्टेटमेंट होती है, जो इक्वेशन होती है, वो स्टेटमेंट, वो जो इक्वेशन है वो गलत होती है, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, फॉल्स, फॉल्स स्टेटमेंट, मतलब जो हमारे पास इक्वेशन गिवन है वो क्या फॉल्स है। तो ये मेरे पास क्या है, इस इक्वेशन का कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, तो इक्वेशन हैज़ नो सॉल्यूशन, ठीक है, दैट्स ऑल। हमें क्या इसके अंदर बस ये पता लगाना था। देखो क-, ऐसे एग्जाम, ऐसे क्वेश्चन जो एग्जाम में आते हैं, ट्रिक, ट्रिक पे आते हैं क्वेश्चन, ठीक है, 2 मार्क्स से कम से कम आते हैं, लेकिन ये क्या है, इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चनों को भी आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। सारे के सारे एग्जाम्पल और जो एक्सरसाइज के क्वेश्चन होते हैं वो कम से कम करना ही होते हैं ncert के। तो गाइस अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको मेरी वीडियो टाइम टाइम मिलती रहे। Thank you.